भारत माता की सभी दाना सयानों दिजी भोली चाचा बडियों तैं मेरू प्रणाम मात गंगा के सानिज्ज में बसे चार धाम के द्वार रिशिकेश में इतनी विशाल संख्या और इतने बड़े उत्सा उमंग के साथ आप हम सबको आशिरवाद देने आये हैं मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ मैं उत्रा खंड आता हूँ तो आप से आशिरवाद मांगने के साथ ही आप सभी परिवार जनों के साथ पुरानी यादे भी ताजा कर लेता हूँ कल मैं भारत के दक्षिनी छोर पर सागर तड़ पर बसे तमिलनाडू में था और वहाँ भी लोग कह रहे हैं फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार आज हिमालई की गोद में बाबा के दार और बद्री विशाल के चरण में हूँ तो यहाँ भी वही गुंज है फिर एक बार फिर एक बार हमारे यहाँ उत्राघंड में यह तो देव भुमी है देवताओं का आवाहान करने की परंपरा है और हुडका का नाद देवताओं का आवाहान करने में उर्जा देता है आज मुझे भी जनता जनारण जो देवता रुपी है उनका आवाहान करने के लिए फिर का का नाद बजाने का सवभागे मिला साथियों एक गुंज इसलिए है क्योंकि देश के लोगों ने पूर्ण बहुबत वाली स्थील सरकार का काम देखा है आज देश में ऐसी सरकार है जिसने बीते दस वर्ष में भारत को पहले के मुकाबले कई गुना मजबुत कर दिया है मेरी बात से आप सहमत है सहमत है पूरी तरह सहमत है जब जब देश में कमजोर और अस्थीर सरकार रही है तब तब दुश्मनों ने फाइदा उठाया है जब भारत में कमजोर और अस्थीर सरकारे थी तब भारत में आतंकवादने पैर पसारे आज भारत में मोदी की मजबूत सरकार है इसलिए आतंकवादियों को घर में गुश कर मारा जाता है आज भारत में मजबूत सरकार है इसलिए भारत का तिरंगा युद्ध क्षेत्र में भी सुरक्षा की गारंटी बन जाता है ये भाजपा की मजबूत सरकार है जितने साथ दसक बाद जम्मू कश्मीर से आर्टिकल तीन सो सत्तर खत्म करने का साहस किया ये भाजपा की मजबूत सरकार ही है जिसने तीन तलाक के खिलाब कानून बनाया ये भाजपा की मजबूत सरकार है जिसने महिलाओं को लोगसभा विदान सभा में आरक्षन दिया ये भाजपा की मजबूत सरकार ही है जिसने सामान्य वर्ग के गरीबों को भी दस प्रतिशत आरक्षन दिया साथियों कॉंग्रेस की सरकार होती तो वन रैंक वन पैंशन कभी भी लागू नहीं होता मोदी ने ये गारंटी दी थी और इसे पूरा करके दिखाया ये कॉंग्रेस थी जो कहती थी कि वन रैंक वन पैंशन लागू करके हम पूर्व सहिनिकों को पान्सो करोड रुपिय देंगे ये मोदी है जिसने वन रैंक वन पैंशन लागू करके पूर्वर सहिनिकों को एक लाग करोड रुपिय से जादा उनके एक बैंक खाते में पहुंचा दिये हैं यहां उत्रा खंड में भी वन रैंक वन पैंशन के साड़े तीन हजार करोड रुपिय से जादा सैनिक परिवारों को मिले हैं भाई और बहनों कॉंग्रेस के समय में तो जवानों के पास बुलेट प्रूप जैकेट तक की कमी थी दुश्मन की गोली से बचाने के लिए पुक्ता इंतजाम नहीं था यह भाजपा है जिसने भारत में बनी बुलेट प्रूप जैकेट अपने सैनिकों को दी उनके जीवन की रक्षा की आज आधुनिक राइपल से लेकर लड़ा को विमान और विमान वाहक पोत तक देश में ही बन रहे हैं मेरी इदर सु कुछ लोगों से प्रार्षना है उदर कुछ लोगों से प्रार्षना है देखिए अब आप आगे आ नहीं सकते हो सकता है आप मैंसे बहुत लोग होंगे जो मुझे देख नहीं पा रहे हैं लेकिन उसके लिए मुझे छमा करें अब आप सुन करके संतोस कर लीजिएगा और जो जादा उच्छा और उमंग में है उनसे मेरी प्रार्थना है अभी ये जो गुर्जा है ना उन्निस तारिश साथियों ये जो उर्जा है ना वो उन्निस तारिश तर हमें काम में लगाये रखनी है सारी उर्जा आज बदखर्च कर दीजिए आपका ये प्यार आपका ये उच्छा मेरे सरांखों पर है अगर आप इजाज़त दें तो मैं बोलना सुरू करूं देखे उत्राखन वालों के लिए मैं आपका खुद का घर का हुझी मैं यहां बैटे बैटे सब पुरारे पुरारे चेहरे देख रहा था दूर से मुंडी हुला करके उनको दबस्ते कर रहा था आप लोगों से मरा इतना निकट नाता रहा है दोस्तों यह मेरा सवभग्य है और मैं कभी भी उत्राखन के प्यार को जीवन में भूल नहीं सकता हुझी आप अगर मुझे अनुमति दे तो मैं बोलना शुरू करूं लेकिन फिर आप एकदम से जोस में आ जाते हैं तो आपकी इजाज़त है इजाज़त है मैं बोलना शुरू करूं कितने अच्छे लोग है आप देखिये सास्यों कॉंग्रेस की कमजोर सरकार सीमाओं पर आदुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बना पाई आज देखिये पूरी सीमा पर आदुनिक सडके बन रही हैं साथ्यों कुछ साल पहले बाबा केदार के दर्शन के बाद मेरे मुँ से अचानक ही निकला था ये दसक उत्राखंड का दसक है मैं मुझे क्षमा कीजिए आप शांत रहेंगे क्या मुझे क्षमा कीजिए आप शांत रहेंगे क्या आप कहें तो मैं बोलना शुरू करूँ बाई आपका प्यार आपका उच्छा मेरे सर आंखों पर मैंने कहा न मैं आपके प्यार को कभी भूल नहीं सकता हूँ लेकिन मैं बोल ही ना पाओ इतना उच्छा करोगे तो इतने लोग है वो सुन नहीं पाएंगे मुझे चिन्ता सबकी है आपकी भी है दन्यवाद बैया हमारी सरकार उत्तरा खन के सामर्थका लगातार विस्तार करने में जुटी है और इसमें बहुत बड़ी भूमी का परियतन की है यात्रा की है यात्रा धामों की है रुसी केस्तो आज पास के कई राज्यों के लिए वहां के लोगों के लिए परियतन का सबसे महत्पुन केंद्र है और एक जमाना था जब योग की पूरी दुनिया में धूम नहीं थी तब भी दुनिया के कई देश के लोग जिग्यासु के नाते योग के लिए ये हमारे रुसी केस आया करते थे मुझे आद है बहुत पुरानी घटना है मैं एक बार वियसे गया था अब मुझे वो इतना इंट्रियर इलाके में मैं गया था कि मुझे कोई वेजिरे ट्रेन खाना में तलास रहा था अब मुझे कही अतापता ही नहीं मिल रहा था एक वेजिरेन इतने में एक छोटी सी दुकान में एक अमेरिकन नागरी छोटी दुकान लेके बैठा हुआ था लेकिन उसके गले में तीन-चार रुदराश्टी माला है थी तो मैं उसके पांच कला गया तो उसने भी नबस्ते करके मुझे मेरा स्वागत किया फिर मैंने उसको मेरी कठिना ही बताई तो उसने का आप चिंता मत कीजे मैं वेजेटरियन हूँ मैं आपके लिए कोई प्रबंद करता हूँ और उसने मुझे अपने तरीके से कुछ वेजेटरियन बनाके खिलाया और उसमें मेरी उससे बाते हुई कि आपने सब तहां से सिखा है ये माला वाला तो बोले मैं बहुत सालों से रिशिके जाता आता रहता हूँ बस उसी के कारण मेरी जिन्दगी में ये बडलाव आया है ये ताकत है इस भूमी की ये सामर्त है इस भूमी का भाईो बेहनो परियतन के छेत्र में कोई ऐसा एडवेंचर टूलिजम हो तो हमारा उत्राखंड है राप्टिंग करना हो युवाओं को यहाँ है केम्पिंग करना हो दिलप्रस्वी अगर उसमें है तो यहाँ पर है या फिर आध्यात्मों और योग में रूची रखने वाले वक्ति हो रिशिकेज आकर हर कोई आनंद से भर जाता है बाजपा सरकार उत्राखंड के परियतन को बढ़ावा देकर रोजगार के नए अवसर तयार कर रही है इसके लिए हमारा फोकस इस बात पर है कि देश के किसी भी हिस्से से परियतकों के लिए उत्राखंड के कोने कोने तक पहुँचना आसान होना चाहिए इसलिए हम देव भूमी में रोडवेच, रेलवेच, एरवेच की लगातार सुविदा बढ़ाते जा रहे है यहां रिशिकेज करनप्रयाग रेलवेच लाइन पर तेजी से काम चल रहा है दिल्ली से देहरादून की दूरी भी सीमट रही है उत्राखंड के जिन सीमावर्ति गाउं को कॉंग्रेस अंतिम गाउं कहती थी भाजपा उन्हें देश का पहला गाउं मानकर विकास कर रही है आपने देखा होगा मानस खंड के तिर्टस्तानों जैसे आदी कहलाश ओम परवत दर्शन के लिए हेलिकॉप्टर सेवाएं शुरू हो गई है यमनोत्री केदारनात और हेमकुन साहब में रौपे बनने से बहुत सुविदा हो जाएगी सडक के रास्ते जो दूरी तै करने में कई कई गंटे लगते थे उसे कुछ ही समय में फूरा कर लिया जाएगा चार धाम परियोजना के तहप केदारनात, बद्रिनात, गंगोत्री और यह मुनवत्री को लगभग नियत सही है और जम नियत सही होती है तो नतीजे भी सही मिलते हैं साथियों, दोजार सप्ताइस तक केदारनात में एक साल के भीतर करीब पांच लाग स्रत धालूओं को पहुंचने का रिकॉर्ड था पिछले वर्ष करीब बीस लाग यास्त्री केदारनात के दर्सन के लिए आए अगर पूरी चार धाम यास्त्रा की बात करें तो पिछले वर्ष 55 लाग से जादा स्रत धालूओं ने उत्रा खंड की यास्त्रा की पिछले वर्ष ही मैंने मानस खंड में आदिकैलास और ओम परवत की यास्त्रा की थी लोगों को हिमाले में सीट ऐसी अलोग की जगों को देखने का आउसर मिला तब वहां भी सेंकडो यास्त्री पहुंचने लगे है परियंटन का ही विस्तार सिर्फ एक सेक्टर का विस्तार नहीं है परियंटन बढ़ने का मतलब है रोजगार के ज़्यादा से ज़्यादा आउसर साथियों उत्राखन में हो रहे इस विकास ने अब पलायन की खबरों को बीते दिन की बात बता दिया है अब उत्राखन के स्टार्ट अप की खबर आती है उत्राखन के नवजवानों ने एक हजार ते अधिक स्टार्ट अप रजिस्टर किये हैं इसमें भी लगबद आधे यानि करीब पांसो स्टार्ट अप्स उत्राखन में हमारी बेटियां उसका नेत्रत्व खर रही है गर्व होता इन बातों से मुद्रा योजना से लाखों नवजवानों को बिना गारंटी के रण मिले है ये पैसा तूरिजम से जुड़े हुए काम जैसे होमस्टेज, गेस्टाउस, दुकान, धाबा बहुत बड़ी मात्रा में इसे बनाने में ये धन काम आ रहा है जब कॉंग्रेस की सरकार थी तो गरीब का नवजवान का पैसा बिचोलिये खा जाते थे बाजपा सरकार लोगों के हग का पैसा सीधे उनके बैंक खाते में ट्रांसपर कर रहा है उत्राखन के किसानों को पी एम किसान सम्मान निभी का दो हजार छेसो करोड पे से अधिक उनके खाते में जमा हो चुके हैं कॉंग्रेस की सरकार होती ते सब कुछ लूट जाता ये लूट मोदी ने बंद की है और इसलिए मोदी पर उनका गुसा सात्वे आसमान पर है और इसलिए कुछ भी बोलते जा रहे हैं और जब मैं कहता हूँ जब मोदी कह रहा है ब्रस्टाचार हटाओ तो वो कह रहे हैं ब्रस्टाचारी बचाओ आप मुझे बताईए साथियो ब्रस्टाचार हमारे देश के लिए विनाशक है के नहीं है आप के लिए विनाशक है के नहीं है ब्रस्टाचार खत्म होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए इस देश को ब्रस्टाचार से मुक्ति मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए क्या मेरे जैसे भ्यक्तिने इमानदारी से कोशिश करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए इसलिए कितनी ही मुसीबते जेल नी पड़ी आपके आशिरवाद बने रहेंगे न आपके आशिरवाद बने रहेंगे न ये आपके आशिरवाद है कि मैं इतनी बड़ी लड़ाई लड़ रहा हूँ साथियों कॉंग्रेस के नेताओं के लिए तो पहले बिल्ली का साही परिवार और फिर खुद का परिवार यही सब कुछ कॉंग्रेस की परंपरा में है लेकिन मोदी के लिए तो आप सभी मेरा भारत ही मेरा परिवार है भाईयों बहनो मेरी जिन्दी के महत्व मुणकाल खन मैंने इस देव भूमी में बिताया है मैंने खुद देखा है गड़वाल हो या कुमाओ माता और बहनों का पूरा समय लकड़ी पानी और पशुओं के चारे के इंतजाम में ही खब जाता था अपनी बहनों की इनी समस्याओं को देखते हुए हमने गर गर सस्ता सिलिंडर पहुंचाया जल जीवन मिशन के तहर भी उत्राखन में बहुत काम हुआ है दोजार उन्नीस तक उत्राखन में दसमें से नव परिवार के पास ही सो में से नव परिवार के पास ही ये पानी की स्थिती थी याने एक प्रकार से दसमें से एक के पास सुविजा थी आज स्थिती बदल गई है आज उत्राखन में दसमें से नव परिवारों के घर में नल से जल आता है आपको जब राशन के लिए दवा के लिए भी चिंता की जरुवत नहीं रही आने वाले पांच साल तक मुप्त राशन मिलता रहेगा अस्पताल में मुप्त इलाज मिलता रहेगा यहां उत्राखन को एम्स की सुविदा मिली है गाउं गाउं अच्छे अस्पताल आउश्मान आरोग्य मंदिर बन रहे है धामी जी और उनकी सरकार इन सारी बातों के लिए बहुत महनत करके शांदार काम कर रही है भाई और बैनों कॉंग्रेस विकास और विरासत दोनों की विरोधी है उत्राखन का कोई निवासी यह नहीं भूल सकता कि कॉंग्रेस ने प्रभु राम के अस्तित्व पर सवाल उठाये है यह कॉंग्रेस ही है जिसने पहले राम मंदिर का विरोध किया जितने अडंगे डाल सकते थे डाले अदालत में भी रुकावटे करने की कोशिच की लेकिन राम मंदिर बनाने वालों ने कॉंग्रेस के सारे गुना माप करके उनके घर जाकर के उनको निमंतर दिया लेकिन इनका दिमाग कैसा है पता नहीं घर जाकर के निमंतर दिया गया था प्रभुराम के प्राण प्रतिष्ठा का आउसर था उन्होंने उसका भी बहिश्कार कर दिया और अब तो कॉंग्रेस ते प्रण लिया है सार्वजनी गुरुप से गोशना किया है कि हिंदू धर्म में जो शक्ती है उसका मिनास करेंगे कि कॉंग्रेस शक्ती स्वरुपा मा धारी देवी मा चंद्रबदनी मा ज्वालपा देवी की शक्ती को खत्व करना चाहती है उत्रा खन की आस्था को तबाह करने की जो साजी से चल रही है उसमें कॉंग्रेस की ये बातें आग में गी का काम करेंगी उत्रा खन की संकृती की रख्षा करना हम सभी का दाईत्व है आपको भूलना नहीं है ये वही कॉंग्रेस है जो कहती रही है कि हरकी पौडी में वो मा गंगा के किनार पर हरकी पौडी नहीं है ये क्या कहते हैं एक नहर के किनारे बसी है अब एक गंगाजी के अस्पीत्व पर सवाल उठा रहे हैं इन्हें उत्राखन के लोग सबग सिखा करके रहेंगे साथियों ये हमारा उत्राखन की पैचान ब्रह्म कमल से जुड़ी हुई है ये धर्ती ब्रह्म कमल की धर्ती है और इसलिए इस बार भी यहाँ पूरी शान से पैचा कमल खिलने चाहिए खिलेंगे पाँचो कमल खिलेंगे और भायों बैनों ये पाँचो कमल इसलिए खिलाने है क्योंकि हम विख्षित भारत का संकल्प लेके चले है और विख्षित भारत के संकल्प के लिए विख्षित उत्राखन ये हमारी प्राथ मिक्ता है और भायों बनो इस काम के लिए मेरा पलपल आपके नाम है मेरा पलपल देश के नाम है और मेरी गारंटी है 24 by 7 24 by 7 और 2047 ये मोधि का आपको गारंटी है 19 अप्रिल को टीहरी गडवाल से बहन माला राज लक्ष्मी सा गडवाल से भाई अनिल बलूनी और हरिद्वार से भाई त्रिवेंद्र जी को हमें विजई बनाना है लेकिन मेरी अपेक्चा जादा है इस चुना में मेरी यही चुनोती है आपको पुराने सारे रेकॉर्ड तोरने हर पोलिंग बुठ को जीतना है जीतोगे अपना पोलिंग बुठ जीतोगे अच्छा चुनाव का काम तो करोगे ही करोगे मेरा काम करोगे जरा बताईये ने करोगे मेरा काम है परसनल चुनाव वाला काम नहीं है करोगे यह मोदी का काम है करोगे देखिये हमारे यहाँ देवताओं का महिमा होता है और यह नवराती का परव चल रहा है राम नोमी भी आने वाली है मेरा एक काम करोगे गाउं गाउं जाकर के सभी देवताओं के सामने मेरी तरब से माथा नमा करके प्रणाम करना है करोगे दूसरा काम गर गर जाना है और हर गर जाकर के सभी बड़े बुजुगों को कहना है कि मोदी जी रिशिकेस आये थे और मोदी जी ने आपको प्रणाम बेजा है राम राम कहा है ये मेरा राम राम पहुचाओगे मेरा प्रणाम पहुचाओगे जब गर गर जाकर के माता बैनों बुजुडगों को मेरा प्रणाम कहोगे तो वो मुझे आशिरवाद देंगे और वो आशिरवाद मेरे लिए उर्जा है माभारती की सेवा करने की उर्जा है वो आशिरवाद आपके लिए जीने की आपके लिए जूजने की आपके लिए जीवन खपाने की बहुत बड़ी प्रेना है और इसलिए घर गर जाकर जुरूर बताईए मोदी रुसी केस आये थे और आपको राम राम कहा है कहोगे कहोगे अपने मोबाइल की फ्लेसलाइट चालू करके इस बात को आप जरा अनुमोदन दीजिए हर एक के मोबाइल की फ्लेसलाइट चालू कीजिए हर किसी के मोबाइल की फ्लेसलाइट चालू कीजिए हर किसी के उन्निस तारीक को गर्मी कितनी क्यों ना बद्दान कराएंगे हर बूत को जितेंगे मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद